राधे राधे फ्रेंड्स, कैसे हैं आप सब? I hope आप सब ठीक ही होंगे। तो फ्रेंड्स जो जैसे मेरे पास था एक तेरह चौदह साल के बच्चे का एक पैंट, कोट पैंट था, तो इसका मैंने पहले एक बैकपैक बनाया था और थोड़ा सा कपड़ा बच गया था कोट से, और तो मैं यहाँ पे उसका यूज़ कर रही हूँ। तो देखिए इसकी पॉकेट में से ये निकला है और यहाँ पे मैंने जॉइंट लगाया है क्योंकि थोड़े छोटे-छोटे टुकड़े मेरे पास थे। तो देखिए यहाँ पे जॉइंट लगा के मैंने ये पूरा लंबा पीस तैयार कर लिया है और नीचे इसके मैंने एक शॉपिंग बैग लिया है। आप कुछ भी ले सकते हैं, नॉन वुवन फैब्रिक या फिर आप राइस बैग वगैरह जो भी आपके पास अवेलेबल है वो आप ले सकते हैं। तो देखिए इसके मेज़रमेंट मैं आपको बता देती हूँ। तो टेन एंड हाफ इसकी चौड़ाई है और ट्वेंटी थ्री पॉइंट फाइव इसकी लंबाई है। तो यानी ten point five by twenty three point five का ये रेक्टेंगल पीस मैंने लिया है। और जो मैंने शॉपिंग बैग इसके नीचे लगाया है और जो इसका कपड़ा है ना वो बहुत ही ज़्यादा अच्छा है शॉपिंग बैग का। आप कितनी बार भी वॉश करेंगे तो ये ख़राब नहीं होगा। और जो ये कोट पैंट वाला कपड़ा है वो भी बहुत ही ज़्यादा थिक और बहुत ही अच्छा कपड़ा है। आप चाहें तो इसको सिंगल बिना किसी राइस बैग या मतलब किसी भी शॉपिंग बैग के भी बना सकते हैं। अब ये यहाँ पे थ्री इंच का मार्क मैंने लगाया है और इसे कट कर लिया है। देखिए अब सेम साइज़ की टेन एंड हाफ की मैंने यहाँ पे एक जिप ली है, उसमें एक रनर इंसर्ट कर रखा है और इसको मैं यहाँ से अटैच कर दूँगी। तो मैं एक ही साइड यहाँ पे जिप को अटैच करूँगी क्योंकि एक साइड मैं पॉकेट बनाऊँगी, एक साइड नहीं बनाऊँगी। एक साइड ऑलरेडी कोट वाली पॉकेट इसमें लगी हुई है तो वो मैंने ली हुई है। तो यहाँ पे देखिए अब प्रेस स्टिच कर लेती हूँ मैं यहाँ से अंदर की साइड फोल्ड करते हुए। और अब देखिए दूसरा पीस जो है कटिंग वाला वो इसके ऊपर रख के इस तरीके से लेना है आपको। हमेशा जब भी आप चैन को अटैच करें जिप को, तो आपको जो जिप लेनी है वो आपको ऊपर की साइड रखनी है। ये देखिए अब इस तरीके से इसको भी अंदर की साइड फोल्ड करते हुए टर्न करते हुए इस तरीके से आप प्रेस स्टिच लगा लीजिए तो हमारी जिप ना यहाँ पे तैयार हो जाएगी। बहुत ही अच्छा बैग बन के फ्रेंड्स रेडी होने वाला है। मुझे बैग बहुत ज़्यादा पसंद आया है। आ, मैंने सोचा नहीं था कि मैं इस टाइप का बैग यहाँ पे ये बना पाऊँगी, बस माइंड में जो आया वो कर दिया। सोचा कुछ था लेकिन बना फिर कुछ और दिया। तो यहाँ पे देखिए इस तरीके से मैंने ये एक पीस लिया है, मेरे पास टुकड़ा पड़ा हुआ था, अब इसको मैंने यहाँ पे फोल्ड कर दिया है और सिलाई लगा दी है। अब मैं आपको इसका मेज़रमेंट बना बता देती हूँ। तो इसकी देखिए नाइन इंच इसकी यहाँ से लंबाई है और जो चौड़ाई है वो आपको लेनी है टेन एंड हाफ, यानी जो भी आपके पीस की चौड़ाई है। तो इस तरीके से मेरा पूरा था तो मैंने पूरा ले लिया और इस तरीके से आपको यहाँ से ये स्टिच कर देना है चारों तरफ से। तो देखिए ये स्टिच कर दिया है मैंने, तो ये एक पॉकेट हमारी तैयार हो गई है। काफ़ी अच्छे साइज़ की बड़ी पॉकेट यहाँ पे तैयार हुई है और एक पॉकेट ये कोट की हमारे पास है ही। और देखिए इसका अंदर वाला पार्ट था मेरे पास, तो ये मैंने ले लिया है। इसकी जो लंबाई है वो है इलेवन एंड हाफ और चौड़ाई आपको टेन एंड हाफ ही लेनी है। अब इस तरीके से मैं रफ एंजिस को क्लियर कर लूँगी और इसको डबल कर लूँगी। इसी तरीके से आप भी सिलाई लगा के डबल कर सकते हैं। तो देखिए इस तरीके से मैंने इसको सिलाई लगा के डबल कर दिया है। अब इसकी देखिए चौड़ाई यहाँ से फाइव एंड हाफ आ गई है। तो अब यहाँ से थ्री इंच डाउन करेंगे और इस तरीके से इसको रखेंगे। तो ये हमारा उस साइड रख रहे हैं जिस साइड हमारी पॉकेट है, जो कोट वाली पॉकेट है। अब इस तरीके से तीन साइड सिलाई लगा देंगे। तो मैं सिलाई लगा के भी आपको दिखाती हूँ। जब तक मैं सिलाई लगा रही हूँ फ्रेंड्स, अगर आप मेरे चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए, बेल आइकन प्रेस कर देना ताकि मेरे आने वाली वीडियो की नोटिफिकेशन आपको सबसे पहले मिलती रहे और बहुत ही अच्छे अच्छे आइडियाज़ मैं आपके साथ शेयर करती रहूँ। और अगर आप भी कुछ चाहते हैं कि हाँ वो चीज़ मैं आपके साथ शेयर करूँ तो आप मुझे कमेंट में बता सकते हैं। तो फ्रेंड्स बहुत ही यूनिक सही आइडिया मैं आपके साथ लेकर आई हूँ और ये भी बेस्ट चीज़ से ही मैं बना रही हूँ। तो मेरा कुछ नहीं है, सिर्फ मैं यहाँ पे जिप लगा रही हूँ जो कि मैंने ख़रीदी हुई है। बाकी सब कुछ मैं यहाँ से घर से ही वेस्ट चीज़ों का यूज़ कर रही हूँ। तो आप देख सकते हैं इस तरीके से मैं यहाँ पे दो पॉकेट बना रही हूँ। तो जो मेरी कोट वाली पॉकेट है उसकी साइड से अलग करते हुए एक साइड मैंने छोटी पॉकेट और एक साइड बड़ी पॉकेट बना दी है। तो देखिए इस तरीके से हमारी यहाँ पे फोर पॉकेट तो रेडी हो चुकी हैं और एक पॉकेट और हम रेडी करेंगे। उससे पहले हम यहाँ से स्ट्रैप लगा लेते हैं। तो स्ट्रैप लगाने के लिए देखिए सेंटर पॉइंट निकालने की ज़रूरत नहीं है। टू एंड हाफ इंच एक साइड से लेंगे, टू एंड हाफ इंच एक साइड से लेंगे, इस तरीके से रखते हुए और यहाँ पे हम स्ट्रैप को अटैच कर देंगे। तो स्ट्रैप की लंबाई आप अपने अकॉर्डिंग ले सकते हैं, मैंने ली है फोर्टीन इंच और ये दो पीस रेडी कर लिए हैं इसी तरीके से। इसकी जो है चौड़ाई है पाँच इंच और लंबाई है नौ इंच। तो फाइव बाई नाइन इंच के टू पीस यहाँ पे रेडी किए हैं। अब इसको मैं पाइपिंग लगा के फिनिश कर लेती हूँ। तो इस तरीके की मेरे पास रेडीमेड पट्टी है, आपके पास कोई भी कपड़ा पड़ा हुआ हो तो आप उसका यूज़ कर सकते हैं। तो ये देखिए इस तरीके से मैं यहाँ पे पाइपिंग लगा रही हूँ। तो एक ही साइड पाइपिंग लगानी है आपको, दोनों साइड नहीं लगानी है, सिर्फ एक ही साइड आपको पाइपिंग लगानी है। तो इस तरीके से देखिए ये पाइपिंग लगा के तैयार कर ली है मैंने। अब इसको कट कर दूंगी।
ये देखिए, आप स्ट्रैप जो मैंने लगाई है, ये कपड़े की लगाई है, आप चाहें तो रेडीमेड पट्टी भी यूज़ कर सकते हैं। अगर रेड कलर की यूज़ करती तो मेरा बहुत ही ज़्यादा और भी अट्रैक्टिव ये लगता, सुंदर लगता, लेकिन मेरी ख़त्म हो चुकी थी, फिनिश हो गई थी, सिर्फ यही थी, तो मैंने इसमें यहाँ से कपड़े वाली पट्टी का यूज़ किया है। तो फ्रेंड्स मैं ला के दोबारा भी लगा दूँगी, इसी के ऊपर मैं एक पट्टी लगा दूँगी रेड कलर वाली, तो मैं बाद में लगा सकती हूँ इसमें। तो देखिए इसी तरीके से अब यहाँ पे भी हम दोनों साइड अटैच कर लेंगे। एक साइड हमने पाइपिंग लगा अटैच कर ली है, दूसरी साइड भी पाइपिंग लगा देंगे। तो दोनों साइड तैयार हो चुकी हैं। अब ये देखिए तीनों पीस का सेंटर निकालेंगे। नीचे से पाइपिंग जिधर से आपने लगाई है उधर से नहीं निकालना है, उधर तो अभी देखिए इसका सेंटर हमने यहाँ से निकाल लिया है। दोनों साइड निशान लगाएंगे सेंटर पे। ये देखिए इधर भी निशान लगा लिया है उधर भी, और ये भी छोटे वाले जो पीस है उनमें भी सेंटर का निशान लगा लेंगे। ये देखिए नीचे की साइड तो सेंटर का निशान लगा लिया है मैंने। अब लेंगे ये वाला पार्ट। अब देखिए सेंटर से सेंटर को मिलाकर रखेंगे यहाँ पे और स्टिच कर देंगे। फ्रेंड्स आप मुझे कमेंट करके ज़रूर बताना कि आप कहाँ से मेरी वीडियो देख रहे हैं और जो मैं आपको बता रही हूँ वीडियो में क्या मैं सही बता रही हूँ, आपको समझ आ रहा है या नहीं आ रहा है। और अगर आपको समझ आ रहा है तो आप मुझे कमेंट करके ज़रूर बताइएगा कि मेरा समझाने का तरीका आपको कैसा लगा और क्या आपको वीडियो पसंद आई। अगर आप पूरी वीडियो को वॉच करना फ्रेंड्स, अगर आपको वीडियो पसंद आए लास्ट तक देखना कि इसका फाइनल लुक क्या है, तो ही आप मेरी वीडियो को लाइक करना और चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा। तो फ्रेंड्स बहुत ही अच्छा आइडिया ये मैं आज आपके साथ शेयर कर रही हूँ। बहुत ही यूनिक सा आइटम है और मतलब साइज़ भी यह है कि ज़्यादा मिनी भी नहीं है और लॉन्ग भी नहीं है, एक बहुत ही अच्छे साइज़ का, मीडियम साइज़ का आप बोल सकते हैं। ये हैंडबैग यहाँ पे तैयार होगा, आप टोटे बैग भी इसको बोल सकते हैं। तो देखिए इस तरीके से एक साइड से कर ली है। अब इसी तरीके से पकड़ते हुए दूसरी साइड से भी यहाँ से इसको इस तरीके से फिक्स करेंगे और सिलाई लगा देंगे। तो फ्रेंड्स पूरा बैग आप, मैं आपसे आ, मतलब दा, दावा तो नहीं बोल सकती कि हाँ, ये बोल सकती हूँ कि मुझे इतना विश्वास है कि अगर आपने ये पूरी वीडियो देखी तो आप इस तरीके का बैग ज़रूर ट्राई करेंगे। और जैसे मैंने कोट का बनाया है, एक तरफ मैंने कोट वाली पॉकेट लगाई है, तो आप उसमें क्या करेंगे, आप इसमें जिप वाली पॉकेट भी लगा सकते हैं दोनों साइड। देखिए अब दूसरी साइड से भी इसी तरीके से फिनिश कर लेंगे सिलाई लगा के दोनों पार्ट में।
तो देखिए फिनिश कर लिया है और आप अंदर भी रफेंजेस क्लियर करने के लिए पाइपिंग लगा सकते हैं। तो मेरा कोई सा भी कपड़ा ऐसा नहीं है कि जिसके रेसे निकलेंगे, तो मैं यहाँ पे पाइपिंग नहीं लगा रही हूँ। आप चाहें तो शॉपिंग बैग का यूज़ कर सकते हैं पाइपिंग लगाने के लिए। तो आप सिंगल दोनों साइड ऐसे ही रख के सिलाई कर सकते हैं, आपको डबल साइड सिलाई लगाने की ज़रूरत नहीं पड़ेगी। तो देखिए इस तरीके से ये तो लुक हमारा आ गया है। अब हमें एक और जिप लगानी है। तो देखिए ये जिप जो है आपकी, जैसे साढ़े दस इंच का आपका मेज़रमेंट था तो उसको साढ़े तेरह इंच यानी तीन इंच एक्स्ट्रा ले लीजिए। और एक साइड से मैंने फिनिश कर लिया है और दूसरी साइड इस तरीके से रखते हुए आप चाहें तो थोड़ा सा एक्स्ट्रा रख सकते हैं या फिर आधा इंच एक्स्ट्रा रख के इसको फोल्ड कर सकते हैं, या फिर आप ऐसे भी रख सकते हैं क्योंकि अंदर की साइड तो हम ऑलरेडी फोल्ड करने ही वाले हैं। तो देखिए इस तरीके से रखेंगे, लेकिन आपको ध्यान रखना है कि जो खुला हुआ पार्ट है वहाँ से तो आपको क्या करना है, बिल्कुल बराबर बराबर लेना है। जिसको आप चाहें तो थोड़ा सा एक्स्ट्रा ही ले लें बट और सिलाई करनी है पूरे पे, लेकिन आपको लास्ट में जो आपका बंद वाला पार्ट है जिप का, तो उधर से आपको आधा इंच सिलाई नहीं करनी है, आधा इंच बिना सिलाई के छोड़ देना है। तो देखिए इस तरीके से मैं यहाँ तक लगाऊंगी, बाकी का सिलाई से यहाँ से छोड़ दूंगी। तो देखिए ये, ये यहाँ तक लगाई है, बाकी छोड़ दिया है क्योंकि इसको हम फोल्ड करेंगे। तो इस तरीके से लगा दी है। अब दूसरी साइड से भी सेम जितना जिप आपने लिया था उतना ही रखते हुए इस तरीके से लगा रही हूँ। तो, तो मैं बंद वाली साइड से सिलाई लगा रही हूँ, तो आधा इंच में यहाँ से पहले ही छोड़ दूँगी। ये देखिए पीछे की साइड ले लिया है मैंने पहले ही और बाकी पे सिलाई लगाऊंगी। तो देखिए इस तरीके से हम जिप को अटैच कर लेंगे। ये देखिए बहुत ही आसानी से आपकी जिप अटैच हो जाएगी क्योंकि आपने पाइपिंग लगाई हुई है, तो कोई भी आपको अंदर की साइड फोल्ड करके टॉप स्टिच लगाने की ज़रूरत नहीं पड़ेगी और कोई भी रफ एंजिस नहीं रहेगा। तो ये हमारी देखिए जिप लग गई है। अब ये कॉर्नर को इस तरीके से चारों कॉर्नर को स्टिच करना है फोल्ड करते हुए अंदर की साइड। ये फोल्ड कर दिया और इसके ऊपर जिप इस तरीके से रखेंगे और जिप को ऊपर से देखिए यहाँ ध्यान रखिए जो जिप के चेन ये दांते से होते हैं ना, मतलब पंजे से निकले रहते हैं, तो उनको आपको ऊपर से छोड़ देना, बाकी पे सिलाई करनी है नीचे से। तो देखिए इतना आपको इस तरीके से सिलाई कर लेनी है इस तरीके से। अब दूसरी साइड से भी मैं आपको दिखा देती हूँ कि आपको सिलाई कैसे करनी है। ये देखिए तो दूसरी साइड से आपको डायरेक्ट इस तरीके से फोल्ड करना है, ऐसे। जिप को थोड़ा सा नीचे की साइड ले लीजिए और इस तरीके से ही आपको सिलाई लगा देनी है नीचे तक, जहाँ तक आपकी जो पाइपिंग आपने बनाई हुई है छोटे वाले पार्ट में, उसमें थोड़ा सा नीचे तक आपको ले के सिलाई करनी है, आधा इंच नीचे तक। तो देखिए इस तरीके से हमने यहाँ पे सिलाई करके सिक्योर कर लिया है। बाकी के दो भी यानी चारों कॉर्नर इसी तरीके से आपको करने हैं।
तो देखिए कर लिए है ये चारों कॉर्नर पे मैंने। तो चारों कॉर्नर इसी तरीके से तैयार कर लिए हैं और देखिए यहाँ पे ये जिप हमने लगा कर रेडी कर दी है। तो ये हमारा इसका फाइनल लुक है, आप देख सकते हैं। आप इसको अंदर की साइड्स भी फोल्ड करके रख सकते हैं। ये देखिए ये वन पॉकेट हमारी है, ये काफ़ी बड़ी पॉकेट है साइड वाली। इस तरीके से ये देखिए दो पॉकेट अंदर की साइड है और एक मेन पॉकेट है, तो तीन पॉकेट ये, ये चार पॉकेट ये हो गई और एक साइड कोट वाली पॉकेट आपकी है ही, तो फाइव पॉकेट वाला ये एक बैग तैयार हो गया है। देखिए छोटा सा बैग है और इसमें पांच पॉकेट बनी हुई है। तो फ्रेंड्स कैसा लगा आइडिया मुझे कमेंट करके ज़रूर बताइए।